सर नायर हो सर बुलिए सर मैं क्या कर सकता हूँ सीम सर आपको शहर बुला रहे सर मैं कहीं नहीं आऊँगा बात कर ले तो सर सर वो शहर नहीं आना चाहते हैं ठीक है उनके हाथ में फोन दो सर सीम सर आपसे बात करना चाहते हैं नमस्ते सर क्या आप तुम सिटी में नहीं आओगे? सॉरी सर, जब भी किसान सिटी में आता है, तो उस पर लठी चार्ज करके, गोली बारी करके, उसका आपमान किया जाता है. मतलब, तो तुम्हारे हिसाब से सरकार को तुम्हारे पास जाना चाहिए? समस्या जब हमारी थी, तब हम लोग आपके पास आये थे. अब समस्या आपकी है, तो अब आपको हमारे पास आना चाहिए. सर, सिर्फ आप अकेले ही नहीं? आप, आपके कैबिनेट मिनिस्टर्स, सभी को, सभी को आना होगा. क्या डिमांड है? नमस्ते सर. नमस्ते. क्यों कर रहे हो यह सत्तुम? तुमने जो कुछ भी किया है, उससे कितने करोड का नुकसान हुआ जानते हो? शेहर के लोगों को भोजन नहीं मिल रहा है. थोड़ी से भी इंसानियत नहीं है तुम में? ऐसा है तो किसान इंसान नहीं है? उन्हें कोई तकलीट नहीं होती? आखिर तुम चाहते क्या हो? सर, आपकी नजरों में किसान का क्या मतलब है? सबके जैसा, वो जो जानते हैं वही करते हैं. क्या मतलब? मतलब, मटका बनाने वाला कुमार, मटके की मिट्टी किसानों की जिंदगी है. किसानों का आउसार, किसानों की मुख्य चीज है. कपड़े, किसानों नहीं पैदा की हैं. मतलब, इन सब में मुख्य तो किसान ही हुआ न? हाँ, समझ गए. अब दिमांड बताओ. मौसम के अनुसार किसान खेती करता है. इसलिए बीच में रहने वाले रेट में ही फिक्स करेंगे. क्या फर्क पड़ता है? रेट ही चाहिए न? ऐसा है तो हमारे पहनने के कपड़े, घूमने वाली कार, हमारी घड़ियां, इन सब के भी तो रेट फिक्स करो न? चलो जाने दो, आपकी पगार भी तो आप मीटिंग करके डिसाइड करते हो न? आपको जो जनता चुनती हैं, उनसे क्यों नहीं पूछते? उसकी व्यवस्ता करना, P.W.D. मिनिस्टर का काम होना चाहिएं. वो सब हम लोग क्यों करें जी? M.L.A. है ना वो करने के लिए? देखिए जीला पंचायद, गाउं की पंचायद, तालू का पंचायद में पानी नहीं मिलता है, सबको पानी देना होगा, सबको पानी देना ह होगा. अब इसे कोई भी किसान वहाँ नहीं आएगा, दलाल खुद किसानों की जगा आके लेके जाएगा, नो मेडियेटर्स. नेक्स्ट, किसानों की लाइफ का इंशोरंस, नहीं होगा, इसमें बहुत खर्चा आएगा, सभी डिपार्टमेंट में, पी एफ और ग्रेचुटी के साथ, छुट्टियों के लिए भी सैलरी मिलती है, पे कमिशन के हिसाब से, सैलरी भी ज्यादा होगी, इन में से किसी ने बीजों को किसान ही बचा कर रखेंगे, आज से तीन साल तक खाद और दवा सप्लाई करने वाली सारी की सारी दुकाने पंद, अभी से कुछ भी होने दो, जैवी खेती होगी, और गैनिक, बड़ी बड़ी कमपनियां हम से जुड़ी हुई हैं, तो उनका क्या करेंगे, क्य सेज, special economic zone, multinational company, factory और भी बहुत कुछ, green belt, मतलब, पहाडों के पास रहने वाली जमीनों पर कोई कभजा नहीं करेगा, चाहो तो खराब लैंड दे दो न, वो लोग नहीं माने तो, फ्री में दे रहे हो, नहीं माने तो छोड़ दो, नौजवानों के लिए क्या काम, क्रिश को भगवान मान कर पूजा करने वाला देश है हमारा, इसलिए तो सूर्य नमस्कार करते हैं, भूमी पूजा करते हैं, पहली बारिश गरते ही हल्की पूजा करते हैं, ऐसे पूजा करने वाले किसानों को भगवान मानना गलत बात है, और कुछ नहीं है न, है न, लोन देने पहले गरीबों पर दबाओ कम करो, उन बेचारों को एक रुपए में एक किलो चावल, ये भागिया वो भागिया कहकर किसानों के साथ धुका करने से पहले रोको, 60 रुपए तक का चावल खाने के लिए किसानों का स्वाभी मान बढ़ाओ, और कुछ भी है क्या? किसानों का दिन Yani Pharma's Day अब ये क्या है इससे क्या होगा City मेरे रहने वालों के लिए Father's Day Mother's Day Peaches Day Valentine's Day Celebrate करते हो तो Tech Car gas क्यो नहीं जोट देने के लिए तो लोग दूर दूर गाउं से आते हैं तो किसानों के लिए किसानों का भी एक दिन होना चाहिए यही हमारे समस्यां भूलिए कब इन सब को सॉल्फ करेंगे हम इसे कैबिनेट में रखेंगे उस पे चर्चा करने के बाद ही मताएंगे कितने दिन चाहिए आपको शेशन बुलाई जाएगी फिर दोनों हाउस में बाचित होने के बाद ही कितने दिन चाहिए तक्रिबंद दो महीने तब तक आप लोग भूके ही रहेंगे ये ये तो तुम ब्लैक मेल कर रहे हो देखो बिल पास होने के बाद ही होगा योर राइट जब एलेक्शन नस्दीक होते हैं तो जो भी समस्या होती है उसे आदे घंटे में पास कर देते हो लेट नाइट भी सशन चलाते हो किसानों के लिए किसानों के बीच में ही रह कर फैसला होना चाहिए